नमस्कार दोस्तों आज हम जानेगे फल खाकर कैसे बढ़ा सकते हैं हम अपने आखों की रोशनी हैं आज के वीडियो का टाइटल है आखों की तेज रोशनी के लिए खाये ये फल इस बात को सभी जानते हैं कि अगर आपका खान पान सही नहीं होगा तो आपका संपूर्न स्वास्त ही बिगणने लगेगा आपके संपूर्न स्वास्त में आपकी आखी भी एक एहम हिस्सा निबाती है खराब खानपान आपकी आखों पर गंभीर प्रभाव डालता है और आपकी आखों को कमजूर बनाने का काम करता है आपकी आखों को आपकी डायेट से विशेश प्रकार के पोशन की जबुरत होती है ताकि वह अपना काम सही तरीके से कर सके क्या आप जानते हैं कि बाजार में बिखने वाले कुछ फल आपके आखों की रोश्णी बढ़ाने के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है अगर आप भी कम्पूटर और लैप्टॉप पर बहुत ज़्यादा देर तक्ताम करते हैं या फिर आपके पहले ही बहुत कम दिखाई देता हैं तो आपको इन फलो का सेवन तुरंट शुरू करना साहिए आईए जानते हैं कौन से है ये फल जो आपकी आखों की रोश्णी बढ़ा सकते हैं संत्रा संत्रा खटे फलो या यू कहें कि सित्रेल फलो की सूची में पहले स्थान पर होता है क्योंकि इसमें विटामिन सी की प्रचूर मात्रा पाई जाती है जो मोतिया बिंदू से लगने में मदद करती है और आपकी आखों को पूर्ण रूप से हाइडरेट रखती है दरसल संत्रे में पानी की पर्याप्त मात्रा होती है जो आखों की गोश्नी बढ़ाने के साथ साथ आपकी आखों को होने वाले नुकसान से भी बचाता है एवोकाडो लूटिन और जैक्सिनाथिन की प्रचूर मात्रा के लिए एवोकाडो रात में न दिखाए देने जैसी समझ से आखों सुदारने में मदद करता है इसके अलावा इस फल के सेवन से हानिकारक अल्ट्रा ओयलेट कीर्णों से आखों के होने वाली नुकसान से बचाने में मदद करता है पपिता देर सारे मिनरल्स, एंटि आक्सिदेंट और एंजाइम से बखबूर पपिता आपकी आखों के संपूर्ण स्वास्थ के लिए एक बहतरीन फल है जो आखों की रोशनी बढ़ाने के साथ साथ आपकी आखों को होने वाले नुकसान से भी बचाता है आम फलो का राजा, आम आपकी आखों के लिए किसी बहतरीन फल से कम नहीं है विटामिन A से समुर्द आम आपकी आखों की सतह पर होने वाली इंफेक्शन और बैक्टेरिया को हटाने का काम करता है विटामिन A की कमी आपकी आखों में रुखेपन और देंदलेपन का कारण बन सकती है जो आपकी आखों की सेहत को बिगाड सकती है आउला आउला सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है जो आखों की रोशनी को बढ़ाने में मदद करता है इसमें विटेमिन C होता है जो आखों के लिए फाइदेमंद होता है सिर्फ आखों के लिए ही नहीं बलकि आउला सेहत के लिए भी फाइदेमंद है इसके अलवा आप इसका इस्तमाल स्कीन और बालों में भी कर सकते हैं अमूरुद अमूद में विटेमिन C और विटेमिन A की मात्रा पाई जाती है विटेमिन A का सेवन आखों के लिए फाइदे मंद होता है विटेमिन A की कमी से रात के समय दिखने में समस्या आती है विटेमिन A की कमी के कारण ड्राइ आई की समस्या नाइट ब्लाइंडनेस के लक्षन आदी नजर आ सकते हैं धंड के मुस्टम में आपको ताजे अमूत खाने चाहिए हाला कि एक दिन में एक ही अमूत से ज़्यादा खाने नहीं चाहिए क्योंकि ज़्यादा अमूत खाने के कारण कई लोगों को पैट में दर्द की समस्या हो जाती है इसलिए मातरा सीमीत रखें गाजर गाजर आखो के लिए काफी फाइदेमंद होता है इसमें विटैमिन A होता है जो आखो के लिए काफी मददगार है कई रिसर्ट में यह देखा गया है कि जिन सबजियों में विटामिन A और कैरिटुनोड पाया जाता है वह सबजिया हुमर के साथ आखों में होने वाली परिशानिया नहीं होने देती गाजर में लुटीन और जेकसाथीन भी पाया जाता है जो आखो को नुकसान पहुचाने वाली लाइट से बचाता है पत्तेदार सब्जिया, सब्जिया आखों की रोष्णी को बड़ाने में मदद करता है और आखों को हेल्द रखने के लिए आप पत्तेदार सब्जिया का बरपुर मातरा में सेवन कीजिए जो आपकी आखों के लिए फाइदेमंद होता है तो दोस्तों यही कुछ सब्जिया और फल है जिनसे आप आपकी आखों की रोष्णी बड़ा सकते हैं तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेर में बता दीजिए इस वीडियो को आप अपने परिवार के साथ दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि ये महत्वपूर्ण जानकारी उनको भी मिल पाए तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए आप अपना फ्याल रखिए और याद रखिए आयोवेड ही जीवन है जीवन ही आयोवेड है